Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hope you are all doing well. तो आज हम डिस्कस करेंगे साइंस, ज्योग्राफी और कुछ Polity के क्वेश्चंस जो कि आपके प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं और आपके आने वाले exams like Trafficinspector and other HPSSC जो भी एग्जाम्स होते हैं तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाले हैं। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको खुद को चेक करना है कि आपके इन क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस सही होंगे व कितने गलत होंगे। बाकी इन क्वेश्चंस को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो जरूर से हमारे चैनल Letsprepare को Subscribe करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 162 से हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो हमारा 162 क्वेश्चन है, cardiograph is used for tracking the. तो देखो कार्डियोग्राफ का उपयोग निम्न का पता लगाने में किया जाता है। तो देखो सिंपली मैं आपको बता देता हूँ, ये जो कार्डियोग्राफ है, कार्डियोग्राफ एक होता है कार्डियोग्राफ और एक होता है कार्डियोग्राम, एक होता है कार्डियोग्राम, एक हो गया कार्डियोग्राफ और एक हो गया कार्डियोग्राम। तो देखो इनका अलग अलग यूज़ है। तो यहाँ पर पूछा गया है कार्डियोग्राफ का यूज़ किस लिए किया जाता है, तो ये किया जाता है मूवमेंट ऑफ द हार्ट, यानी कि हृदय की गति को पता करने के लिए। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अच्छा, ये मैंने आपको बताया कार्डियोग्राम। तो कार्डियोग्राम का यूज़ किस लिए किया जाता है, इसको भी आपको पता होना चाहिए। तो देखो कार्डियोग्राम का यूज़ किया जाता है कार्डियोग्राफ के द्वारा ली गई हार्ट की गति को यह रिकॉर्ड करता है। कार्डियोग्राम क्या करता है, तो ये कार्डियोग्राफ के द्वारा ली गई हार्ट की गति को रिकॉर्ड करता है कार्डियोग्राम। तो इस वाले पॉइंट को आपको नोट रखना है। बाकी कुछ साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट हैं तो उनको मैं आपको बता देता हूँ जो इम्पोर्टेंट हैं, हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखो हमारा पहला है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर, अच्छा एनीमोमीटर का यूज़ किस लिए किया जाता है, तो एनीमोमीटर का यूज़ किया जाता है एयर वेलोसिटी को मापने के लिए, यानी कि वायु का वेग मापने के लिए एनीमोमीटर का यूज़ किया जाता है, हर बार एग्जाम में पूछा जाता है। अच्छा, फिर एक और देख लेते हैं डायनामो। डायनामो का यूज़ क्यों किया जाता है, तो, तो देखो डायनामो का यूज़ किया जाता है मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए डायनामो का यूज़ किया जाता है। बाकी फैदोमीटर अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। फैदोमीटर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि समुद्र की गहराई को मापने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है, तो देखो समुद्र की गहराई मापने के लिए फैदोमीटर का यूज़ किया जाता है। ये आप पॉइंट नोट रखना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, इनको आपको अच्छी तरह नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 163 है। Seaweeds are an important source of, तो समुद्री अपतृण एक महत्वपूर्ण स्रोत है, तो किसके स्रोत हैं, तो ये हैं आयोडीन के। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, आयोडीन की यह स्रोत है।
तो देखो आयोडीन से दो क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं एग्जाम में। एक तो आपने सुना ही होगा, बाकी एक मैं आपको बताऊंगा अभी। तो एक आपने सुना होगा क्वेश्चन कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा फेमस है और इम्पोर्टेंट भी है। बाकी यह सिंपल सा क्वेश्चन है, तो आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो घेंगा आपने सुना होगा, घेंगा ही अक्सर ऑप्शन में दिया जाता है। घेंगा की बीमारी जो है तो किसके द्वारा होती है? तो आयोडीन की कमी से होती है। तो इस वाले पॉइंट को आपको नोट रखना है। अच्छा, एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आयोडीन से पूछा जाता है, तो आपसे पूछा जाता है प्रत्येक व्यक्ति को प्रतिदिन कितने माइक्रो आयोडीन की आवश्यकता होती है? तो देखो प्रत्येक व्यक्ति को प्रतिदिन 150, 150 माइक्रो आयोडीन की आवश्यकता होती है। 150 माइक्रो आयोडीन की आवश्यकता होती है। तो इस वाले पॉइंट को भी आपको अच्छी तरह नोट रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें। क्वेश्चन नंबर हमारा 164 है। क्वेश्चन नंबर 164 है, which of the following is structurally the most stable region. तो निम्न में से कौन सा क्षेत्र संरचनात्मक दृष्टि से सबसे स्थायी क्षेत्र है? तो कौन सा सबसे स्थायी क्षेत्र है संरचनात्मक दृष्टि की देखने की देखने से? तो ये हो जाएगा यहाँ पर option B, the Deccan plateau. Option B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, दक्षिण का पठार। दक्षिण के पठार को हम दक्कन का पठार भी कहते हैं, इसको हम दक्कन का पठार भी कहते हैं। इस वाले पॉइंट को पहले तो आपको नोट रखना है। तो देखो दक्कन के पठार से बहुत सारे क्वेश्चंस निकल कर आते हैं कि दक्कन का पठार कहाँ पर है, फिर यह किन चट्टानों से बना है। तो इन क्वेश्चंस को हम वन बाय वन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर बनता है कि दक्कन का जो पठार है भारत, वह भारत के कितने राज्यों में फैला हुआ है? तो देखो दक्कन का पठार भारत के मैक्सिमम आठ राज्यों में फैला हुआ है, मैक्सिमम आठ राज्यों में, जिनमें फेमस तो आपको पता ही होगा महाराष्ट्र है, कर्नाटक हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, तो आठ राज्यों में फैला हुआ है। बाकी एक और क्वेश्चन बनता है दक्कन के पठार से कि दक्कन का पठार कौन सी चट्टानों से बना है? तो देखो दक्कन का पठार आग्नेय चट्टानों से बना हुआ है, आग्नेय चट्टानों से बना हुआ है। अच्छा, अगर ऑप्शंस में आपको ऑप्शन में आपको ऑप्शन ए दिया गया होगा कठोर आग्नेय चट्टानों से और ऑप्शन बी दिया होगा आग्नेय चट्टानों से, तो आपको ऑप्शन ए पर टिक करना होगा, कठोर आग्नेय चट्टानों से दक्कन का पठार बना है। ओके, कठोर आग्नेय चट्टानों से। बाकी एक और क्वेश्चन बनता है कि दक्कन के पठार की आकृति कैसी है? तो देखो दक्कन के पठार की आकृति कैसी है, ये हमारा इंडिया है यहाँ पर, तो दक्कन का पठार यहाँ पर है, इस ऐसे मतलब त्रिभुजाकार है, ट्रायंगल है। तो देखो दक्कन का पठार की आकृति कैसी है, तो त्रिभुजाकार है, ट्रायंगल शेप में है। ओके, तो इस सारे पॉइंट को आपको अच्छी तरह नोट रखना है। ओके, तो अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 165 है।
Guru Shikhar is the highest peak of the, तो गुरु शिखर किसकी उच्चतम चोटी है? तो देखो गुरु शिखर किसकी उच्चतम चोटी है, तो यह है अरावली पर्वतमाला की, अरावली रेंज की यह सर्वोत्तम ऊंची चोटी है, उच्चतम चोटी है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो देखो अरावली पर्वत से बहुत सारे क्वेश्चंस निकल कर आते हैं, तो मैं आपको मैप के जरिए यहाँ पर बता देता हूँ। तो यहाँ पर, यहाँ पर हम मैप बना देते हैं इंडिया का, तो यहाँ पर आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। तो देखो यहाँ पर राजस्थान है, तो राजस्थान से लेकर के दिल्ली तक, राजस्थान से लेकर के दिल्ली तक जो है तो यह अरावली पर्वतमाला, अरावली पर्वतमाला है। ओके, इस वाले पॉइंट को आपको नोट रखना है। तो राजस्थान से नहीं है ये, बेसिकली जो है तो गुजरात को टच कर जाती है। गुजरात के जो है तो बॉर्डर एरिया पर है पालनपुर। क्या नाम है? पालनपुर। देखो हमारे हिमाचल प्रदेश में है पालमपुर, वहाँ पर पालमपुर है, बट जो गुजरात में है वह है पालनपुर, पालनपुर। तो गुजरात के पालनपुर से लेकर के दिल्ली के मजनू टीला तक, कहाँ तक? दिल्ली के मजनू टीला तक यह अरावली पर्वत का विस्तार है। पहले तो इस पॉइंट को आपको नोट रखना है, अरावली पर्वत का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, तो गुजरात के पालनपुर से लेकर के दिल्ली के मजनू टीला तक है। अच्छा, इसकी लेंथ अगर पूछ ली जाए कि इसकी लेंथ कितनी है अरावली पर्वतमाला की, तो 800 किलोमीटर इसकी लेंथ है, 800 किलोमीटर। बाकी यह सर्वाधिक जो है तो राजस्थान के एरिया में फैला हुआ है, राजस्थान के एरिया में। बाकी एक और क्वेश्चन यहाँ से बनता है, ये जो अरावली पर्वतमाला मैंने आपको बताई, ये जो अरावली मैंने बताई ऐसे, तो ये जो इसका दक्षिणी भाग है, तो दक्षिणी भाग को क्या कहा जाता है, तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसको कहा जाता है जरगा, जरगा पहाड़ियाँ। क्या कहा जाता है? जरगा की पहाड़ियाँ। अच्छा, जो दिल्ली के मतलब दिल्ली के साथ है जो पहाड़ी, तो उसको क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है दिल्ली रिज, दिल्ली रिज इसको कहा जाता है। तो इन दो पॉइंट्स को भी आपको अच्छी तरह नोट रखना है। बाकी अरावली पर्वत जो है तो विश्व का सबसे प्राचीन वलित पर्वत है, तो इस वाले पॉइंट को तो आपको अच्छी तरह नोट रखना ही है। बाकी अरावली पर्वत से एक और क्वेश्चन बनता है कि अरावली पर्वत को कौन सी नदी काटती है, कौन सी नदी यहाँ से ऐसे काटती है, तो इस नदी का नाम है बनास नदी। क्या नाम है? बनास नदी। आपको नोट रखना है, एग्जाम में पूछा गया था बनास नदी। एक्चुअली एग्जाम में पूछा गया था कि बनास नदी किस नदी की सहायक नदी है, तो देखो बनास नदी है चंबल नदी की सहायक नदी, इस वाले पॉइंट को आपको नोट रखना है। बाकी अरावली पर्वत को बीच में से कौन सी नदी काटती है, तो बनास नदी। तो इन सारे पॉइंट्स को आपको अच्छी तरह नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 166 है। Which of the following soils is the most fertile, तो निम्न कौन सी मृदा सर्वाधिक उपजाऊ है, तो सर्वाधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, देखो भारत में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल पर कितनी मिट्टियाँ पाई जाती हैं, तो भारत में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल पर चार मिट्टियाँ पाई जाती हैं। वो कौन कौन सी है, तो वो है जलोढ़ मृदा हो गई, फिर लाल मिट्टी हो गई, काली मिट्टी हो गई और लेटराइट मिट्टी हो गई। तो देखो यहाँ पर ऑप्शन भी ऐसे ही दिए गए हैं, तो यहाँ पर अक्सर जो है तो स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं। बाकी इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, सबसे उपजाऊ मृदा कौन सी होती है? तो ये होती है एल्यूवियल सॉइल, यानी कि जलोढ़ मृदा, जलोढ़ मिट्टी। ओके, तो देखो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस निकल कर आते हैं। देखो जलोढ़ मृदा को क्या क्या कहा जाता है, ये भी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। एक एग्जाम में पूछा जाता, पूछा गया था कि दोमट मिट्टी, दोमट मिट्टी को और किस नाम से जाना जाता है? तो देखो दोमट मिट्टी को जलोढ़ मृदा कहा जाता है। एक और पूछा जाता है कच्छारी, कच्छारी मृदा को और किस नाम से जाना जाता है? तो देखो कच्छारी मृदा, दोमट मिट्टी, जलोढ़ मृदा, ये सारे के सारे एक ही नाम है। एक और पूछा जाता है कौप मिट्टी, कौप मृदा, कौप मृदा भी किसका नाम है? तो ये जलोढ़ मृदा का ही नाम है, यानी कि ये सारे के सारे एक ही नाम है। ओके, बाकी इस मिट्टी की अगर बात करें, जलोढ़ मृदा की अगर बात करें तो ये कहाँ पर पाई जाती है? तो देखो ये उत्तर भारत के मैदान में पाई जाती है। उत्तर भारत का मैदान यानी कि आप कह कह सकते हो कि इसमें क्षेत्र आ जाएंगे, यूपी का क्षेत्र आ जाएगा, पंजाब का आ जाएगा, हरियाणा आ जाएगा, कुछ क्षेत्र बिहार का आ जाएगा, कुछ राजस्थान का, कुछ मध्य प्रदेश और कुछ गुजरात। तो ये हो गया हमारा उत्तर भारत का मैदान। बाकी ये तटीय क्षेत्रों में भी पाई जाती है, तटीय क्षेत्रों में जैसे आंध्र प्रदेश को आपने देखा होगा, आंध्र प्रदेश के साइड साइड में यह मिट्टी पाई जाती है। फिर नीचे आप चले जाओ तमिलनाडु साइड, तो तमिलनाडु में भी यह मिट्टी पाई जाती है। बाकी बहुत कम मात्रा में वहाँ पर पाई जाती है। बाकी सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल पर जो है तो यह उत्तर भारत के मैदान में ही पाई जाती है। तो इन सारे पॉइंट्स को आपको अच्छी तरह नोट रखना है। ओके, तो अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 167 है। The commercial crop of northern plain is, तो उत्तरी मैदान की वाणिज्यिक फसल कौन सी है? तो देखो उत्तरी मैदान की वाणिज्यिक फसल कौन सी है। देखो हमने उत्तरी मैदान अभी यहाँ पर डिस्कस किया, उत्तरी मैदान किसको कहा जाता है? तो देखो उत्तर मैदान में कौन कौन से स्टेट आ जाते हैं, तो यूपी का स्टेट आ जाता है, मतलब जो गंगा नदी के किनारे वाले क्षेत्र हैं वह उत्तरी मैदान में आ जाते हैं। फिर हरियाणा हो गया, पंजाब, बिहार, राजस्थान, राजस्थान का कुछ क्षेत्र आता है, बाकी मध्य प्रदेश का भी थोड़ा सा क्षेत्र आ जाता है। तो देखो यहाँ पर पूछा गया है उत्तरी मैदान की वाणिज्यिक फसल यहाँ पर पूछी गई है। इस वाले पॉइंट को आपको नोट रखना है, वाणिज्यिक पूछी गई है ना कि खाद्य फसल पूछी गई है। तो उत्तरी मैदान की वाणिज्यिक फसल यानी कि जिसको बेचा जाता है काफ़ी अच्छी मात्रा में जिसको बेचा जाता है, तो वो कौन सी है? तो वो है गन्ना। ओके, गन्ना है वो, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा। बट अगर आपसे पूछ लिया जाता कि उत्तरी मैदान की, उत्तरी मैदान की खाद्य फसल कौन सी है, खाद्य फसल कौन सी है, तो आपको नोट रखना है गेहूं जो है तो उत्तरी मैदान की खाद्य फसल है। बाकी बेचा किसको जाता है सबसे ज़्यादा? गन्ने को बेचा जाता है, यानी कि यह वाणिज्यिक फसल है, कमर्शियल क्रॉप है। तो इस वाले पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 153 है, Polity सेक्शन से रिलेटेड है। Which one of the following is not included in the state list in the constitution of India. तो निम्न में से क्या भारत के संविधान में राज्य सूची में नहीं शामिल किया गया है? नहीं शामिल किया गया है।
तो राज्य सूची में कौन सा शामिल नहीं किया गया है? तो यह है दंड प्रक्रिया संहिता, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो देखो यहाँ से मतलब आप सिंपली देख सकते हो क्वेश्चन को, यहाँ से अनुसूचियों के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखो यहाँ से हम कुछ पॉइंट्स को यहाँ पर नोटिस करेंगे। देखो भारत के संविधान में टोटल कितनी अनुसूचियाँ हैं, तो आपको नोट रखना है, भारत के संविधान में टोटल बारह अनुसूचियाँ हैं। तो जो सातवीं अनुसूची है, इन बारह अनुसूचियों में जो सातवीं हमारी अनुसूची है उसमें हमारी तीन सूचियाँ शामिल हैं, उसमें हमारी तीन सूचियाँ शामिल हैं। अच्छा, वो तीन सूचियाँ कौन-कौन सी है? तो सबसे पहली है संघ सूची, फिर उसके बाद आती है राज्य सूची और उसके बाद आती है समवर्ती सूची। ओके, तो ये तीन हैं, इनको आपको नोट रखना है। देखो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है राज्य सूची में शामिल नहीं है, तो आपसे राज्य सूची के बारे में यहाँ से पूछा गया था। ओके, तो आपको, आपको पता लग गया होगा। तो देखो यहाँ से भी क्वेश्चंस बहुत सारे निकल कर आते हैं। तो देखो संघ सूची से निकलता है, पहले तो आपको बेसिक सा यहाँ पर पता होना चाहिए संघ सूची में क्या शामिल है। तो देखो यहाँ पर संघ सूची में सिर्फ जो है तो केंद्र सरकार ही कानून बना सकती है, इस वाले पॉइंट को आपको नोट रखना है। और राज्य सरकार में, राज्य सूची में, तो राज्य सूची में जो है तो राज्य सरकार कानून बना सकती है, बट कभी-कभी केंद्र सरकार भी कानून बना लेती है। बाकी समवर्ती सूची, समवर्ती सूची की बात करें तो यहाँ पर भी केंद्र, यहाँ पर केंद्र और राज्य दोनों मिलकर कानून बना सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखो संघ सूची में विषय अक्सर पूछे जाते हैं कि संघ सूची में कितने विषय हैं, राज्य सूची में कितने विषय हैं और समवर्ती सूची में कितने विषय हैं। तो मैं आपको बता दूं, देखो संघ सूची में वर्तमान समय में हंड्रेड विषय हैं, सौ विषय हैं। ओके, राज्य सूची की बात करें वर्तमान में इकसठ विषय हैं और समवर्ती सूची की बात करें तो वर्तमान में फिफ्टी टू विषय हैं। तो इन सारे पॉइंट्स को आपको अच्छी तरह नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 155 को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 155 है, the national foundation for communal harmony is under the administrative control of. तो सांप्रदायिक समन्वय सद्भाव का राष्ट्रीय न्यास किस प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन है? तो किसके नियंत्रण के अधीन है? तो ये है होम अफेयर्स मिनिस्ट्री के अंडर, यानी कि गृह विषयक मंत्रालय के अंडर है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 156 है, the constitutional authority vested with the powers of declaring caste और tribes as the schedule caste और शेड्यूल ट्राइब इज द. तो जातियों अथवा जनजातियों को अनुसूचित जातियों अथवा अनुसूचित जनजातियों में जाहिर करने की शक्ति का संवैधानिक प्राधिकार किसमें निहित है? तो यह है भारत के राष्ट्रपति के पास, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, president of India, option C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पर हमने कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस किया। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो ऐसी ही अपडेटेड वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हो। तो चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो में। Till then take care.